जय माता दी। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नवरात्र के चौथे दिन माँ दुर्गा के नवशक्ति स्वरूप माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है।
नवरात्र के चौथे दिन मंगलवार को माँ कुष्मांडा का पूजन किया जाएगा।
इस दिन माँ की पूजा अर्चना और व्रत करने से न केवल माँ कुष्मांडा की कृपा प्राप्त होगी, बल्कि संकट मोचन बजरंग बली का भी पूर्ण आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। इस दिन का पूजा व्रत करने से कई गुना फल की प्राप्ति होगी। माँ के इस स्वरूप की सच्चे मन से पूजा करने से सभी प्रकार के रोग और कष्ट दूर हो जाते हैं और मनचाही मनोकामना पूर्ण होती है। इनकी उपासना से सिद्धियों में निधियों को प्राप्त कर समस्त रोग शोक दूर होकर आयु और यश में वृद्धि होती है। देवी कुष्मांडा को अष्टभुज देवी भी कहा जाता है। माँ कुष्मांडा का स्वरूप सूर्य के समान तेजस्वी है। माँ कुष्मांडा की आठ भुजाएं हमें कर्म योगी जीवन अपनाकर यश अर्जित करने की प्रेरणा देती हैं। माँ कुष्मांडा की मधुर मुस्कान हमारी जीवन शक्ति को बढ़ाते हुए हमें कठिन से कठिन मार्ग पर चलकर सफलता प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती हैं। माँ कुष्मांडा थोड़ी सी ही सेवा और भक्ति से सहज ही प्रसन्न हो जाती हैं। यदि कोई भी व्यक्ति सच्चे मन से उनका शरणागत बन जाए तो उसे बड़ी ही सुगमता से परम पद की प्राप्ति हो सकती है। माँ की उपासना भवसागर से पार उतारने का बहुत ही सहज मार्ग है। माँ की उपासना से भक्तों के सभी रोग, शोक, दुख, दर्द मिट जाते हैं। माँ की उपासना से आयु, यश, आरोग्य और बल की वृद्धि होती है। माँ कुष्मांडा की आराधना करने से सुख संपत्ति और उन्नति की प्राप्ति माँ कुष्मांडा की आराधना करने से सुख समृद्धि और उन्नति की प्राप्ति होती है। ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण से ही इन देवी को कुष्मांडा के नाम से अभिहित किया गया। माँ कुष्मांडा ने ही ब्रह्मांड की रचना की थी, इसीलिए माँ कुष्मांडा को आदि शक्ति कहा गया है। अष्टभुजा होने के कारण इन्हें अष्टभुजा देवी कहा गया है। माँ कुष्मांडा के सात हाथों में कमंडल, धनुष, बाण, कमल, पुष्प, कलश, चक्र और गदा है। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। माँ कुष्मांडा की पूजा करने के लिए आपको सबसे पहले कलश में विराजमान समस्त देवी देवता नवग्रह की पूजा करनी है। फिर माँ कुष्मांडा की पूजा करनी है। माँ का पूजन हरे रंग के वस्त्र पहनकर करें। माँ के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद हरी इलायची सौंफ कुम्हड़ा माँ को अर्पित करें। फिर हाथों में पुष्प लेकर इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै नमस्तस्यै।
नमस्तस्यै नमो नमः। दोस्तों, मंत्र जाप के बाद आपको यह पुष्प माता को अर्पित करने हैं। इसके बाद माता के सामने माथा टेक कर आपको अपनी समस्त मनोकामनाएं मन ही मन बोल देनी है। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं माता रानी की कृपा से जल्द ही पूर्ण हो जाएंगी और माता रानी की कृपा सदैव आप पर बनी रहेगी। माँ कुष्मांडा की पूजा के बाद भगवान शिव और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का पूजन भी अवश्य करें। इससे भी आपको फल की प्राप्ति होगी। माँ को प्रिय भोग मालपुए का भोग लगाएं। माँ को मालपुए का भोग लगाने से माँ बहुत प्रसन्न हो जाती हैं। भोग लगाने के बाद आप इस प्रसाद को ब्राह्मण को या फिर किसी गरीब को दान कर सकते हैं। दोस्तों, इससे आपको पूजा का कई गुना फल प्राप्त होगा और आपके ऊपर सदैव माता कुष्मांडा का आशीर्वाद बना रहेगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe, जय माता दी।